सीआईईटी NCERT द्वारा प्रस्तुत है कक्षा Teen की ध्वनि पुस्तक गणित का जादू। ग्यारहवां पाठ, जगमग जगमग, पृष्ठ एक सौ इक्यावन। इस पृष्ठ पर जंगल का दृश्य दिखाया गया है, जहाँ पर जंगल के सभी जानवर शादी की दावत उड़ाते हुए दिखाई दे रहे हैं और वहाँ पर कुछ बोर्ड भी टंगे हैं जिन पर लिखा है, बन्नी और बन्नों की शादी और स्पेशल ड्रिंक्स। बन्नी के परिवार में शादी। बन्नी के परिवार में शादी हो रही थी। ये खरगोशों का एक परिवार था। हिरणों, बंदरों, हाथियों, बिल्लियों, चूहों, कुत्तों, लोमड़ियों, ऊंटों, नेवलों जैसे कई मेहमान बुलाए गए। सभी को एक खास शरबत पिलाया जा रहा था। सबके लिए एक गिलास। सबको लग रहा था कि शरबत काफी स्वादिष्ट है, लेकिन कुछ छोटे मेहमानों जैसे रिक्त स्थान से एक पूरा गिलास भी समाप्त नहीं हुआ। लेकिन रिक्त स्थान ने अपना पूरा गिलास खत्म कर लिया। अब आपको इन रिक्त स्थानों में जानवरों का नाम भरना है। पृष्ठ एक सौ बावन। कुछ ऐसे भी थे जिन्होंने एक से Zyada गिलास मांगा, जैसे रिक्त स्थान, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। मुश्किल अब शुरू हुई। वहाँ कुछ बड़े मेहमान भी थे जो गिलास पे गिलास उड़ेले जा रहे थे। बनी Andaza लगाना चाहता है कि किसने कितने गिलास पिए। तालिका भरने में उसकी मदद करो, मजा आएगा। यहाँ पर दो खाने दिए गए हैं। पहले में लिखा है किसने कितना पिया और दूसरे में लिखा है मेहमानों के नाम। किसने कितना पिया वाले खाने को देखकर आप मेहमानों के नाम वाले खाने में जानवरों के नाम लिखो। पहला, एक से कम गिलास, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। दूसरा, एक से पाँच गिलास के बीच, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। तीसरा, पाँच से दस गिलास के बीच, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। और चौथा, दस गिलास से Zyada, रिक्त स्थान, रिक्त स्थान। पानी अंदर, पानी बाहर। क्या तुम कभी लड्डू की तरह सोचते हो? यहाँ पर एक बच्चे का चित्र दिया गया है।
जो टॉयलेट के सामने खड़ा है और उसके सामने एक बोतल और दो गिलास एक मेज पर रखे हैं। वो सोच रहा है, मैं दिन भर में बहुत सारा पानी पीता हूँ, लेकिन ये सारा मेरे शरीर से बाहर नहीं निकलता। ये जाता कहाँ है? एक दिन में तुम लगभग कितने गिलास पानी पी जाते हो? गर्मियों के दिनों में रिक्त स्थान गिलास, जाड़े के दिनों में रिक्त स्थान गिलास। अब तुम इन रिक्त स्थानों में गिलासों की Sankhya लिखो। क्या तुम बता सकते हो कि तुम्हारे शरीर से एक दिन में कितना पानी निकलता है? पृष्ठ एक सौ तिरपन। किसके जग में Zyada है? नईमा और जीतू क्या कर रहे हैं? अगर नईमा अपने जग में एक गिलास पानी डालती है तो वो कुछ ऐसा दिखता है। यहां पर नईमा का चित्र दिखाया गया है, जो एक मेज के पीछे बैठी है और उसके सामने जग और गिलास रखा है। जग में आधे से कुछ कम पानी दिखाया गया है। नईमा को लगा कि उसे जग भरने के लिए जग में लगभग Teen गिलास पानी डालना होगा। तुम्हें क्या लगता है? रिक्त स्थान। अगर जीतू अपने जग में एक गिलास पानी डालता है तो वो कुछ ऐसा दिखता है। यहां पर जीतू का चित्र है, जो नईमा की तरह ही मेज के पीछे बैठा है और उसके सामने मेज पर एक गिलास और एक जग रखा है और वो जग के पानी को ध्यानपूर्वक देख रहा है। बताओ, किसके जग में Zyada पानी आएगा? रिक्त स्थान। तुम्हें क्या लगता है कि जीतू को अपना जग भरने के लिए उसमें कितने गिलास पानी डालना होगा? रिक्त स्थान। अगर जीतू एक गिलास पानी और डालता है तो उसका जग लगभग रिक्त स्थान भर जाएगा। पृष्ठ एक सौ चौवन। मटके भरना। नसीम और अब्दुल को अपने अपने मटके पानी से भरने हैं। दोनों मटके एक जैसे बड़े और भारी हैं। उन्होंने अपनी बोतल भरी, फिर उसे ले जाकर मटके में डाला। इसलिए उन्हें बार बार Nal के पास जाना पड़ा। यहां पर दो मटकों के चित्र दिए गए हैं और साथ ही नसीम और अब्दुल का चित्र भी बना है, जो नलकों से अपनी अपनी बोतलें भरते हुए दिखाए गए हैं। नसीम Nal से सोलह बार बोतल भरकर लाई, जबकि अब्दुल को अपनी बोतल केवल आठ बार ही भरनी पड़ी। नसीम को अब्दुल से Zyada बार क्यों जाना पड़ा? अब्दुल की बोतल से नसीम की बोतल में रिक्त स्थान Dugna, आधा या Teen Guna पानी आ सकता है।
कितने गिलास? यहां पर दो मटके दिखाए गए हैं। बड़े मटके पर एक लिखा है और छोटे मटके पर दो। साथ ही एक छोटा गिलास भी दिखाया गया है। मटके दो में पूरे ग्यारह गिलास पानी आता है। मटका एक में मटका दो से Dugna पानी आता है। मटका एक को भरने के लिए कितने गिलास पानी चाहिए? रिक्त स्थान। शिक्षकों के लिए निर्देश। बच्चों के लिए यह जरूरी है कि वो पानी, दूध आदि को मापने और अलग-अलग तरह के बर्तनों, बोतलों आदि के साइज की तुलना करने के अनुभव को बताएं। उन्हें इसका अवसर मिलना चाहिए कि वो गिलास भर, Balti भर जैसे शब्दों का इस्तेमाल कर सकें। साथ ही इसकी भी कोशिश की जानी चाहिए कि वो पानी की मात्रा के संदर्भ में आधा, Dugna, चार गुना शब्दों से परिचित हों और उन्हें एक Liter लगभग कितना होता है इसका एहसास हो। पृष्ठ 155। बाल्टियां और बोतलें। यहां पर एक चित्र में बालक को बोतल से बर्तन में पानी डालते हुए दिखाया गया है और उसके आसपास कुछ अन्य बर्तन भी रखे हैं, जैसे कुकर, पतीला, कढ़ाई, मग्गा, बोतल, Balti इत्यादि। एक Liter की एक बोतल लो। ये पानी या तेल की खाली बोतल हो सकती है। अब अपने घर से कुछ और खाली बोतलें, मग, जग, गिलास, कटोरी, पतीला, ये सब इकट्ठे करो। देखो कि इनमें से किसमें एक Liter से Zyada पानी आता है और किसमें एक Liter से कम आता है। अगर तुम चाहो तो एक छोटा चित्र बना सकते हो। यहां पर दो खाने दिए गए हैं। पहले खाने में लिखा है एक Liter से कम और दूसरे में लिखा है एक Liter से Zyada. एक Liter से कम कटोरी, कटोरी का चित्र भी बना है। एक Liter से Zyada पतीला, पतीले का चित्र भी बना है। अब आप बाकी के खाली स्थानों में एक Liter से कम वाले बर्तनों के नाम लिखें और उनके चित्र बनाएं और साथ ही दूसरे खाने में एक Liter से Zyada वाले बर्तनों के नाम लिखें और साथ ही चित्र भी बनाएं। यहां पर साथ ही Teen बर्तनों के चित्र भी दिखाए गए हैं। ये हैं कटोरी, कप और पतीला। अब जरा अपने घर की बाल्टियों को देखो। Andaza लगाओ कि उनमें कितने Liter पानी आ सकता है। एक Liter वाली बोतल के सहारे ये देखो कि क्या सभी बाल्टियों के लिए तुम्हारा Andaza सही है।
यहाँ पर Teen खाने दिए गए हैं, जिनमें पहले खाने में बाल्टी, दूसरे में मेरा Andaza और तीसरे में मेरा माप लिखा है। अब आप अपने अंदाजे से यहाँ पर दिए गए रिक्त स्थानों को भरो। बाल्टी एक, मेरा Andaza रिक्त स्थान, मेरा माप रिक्त स्थान। बाल्टी दो, मेरा Andaza रिक्त स्थान, मेरा माप रिक्त स्थान। बाल्टी Teen, मेरा Andaza रिक्त स्थान, मेरा माप रिक्त स्थान। पृष्ठ एक सौ छप्पन। सही जोड़े बनाओ। इस पृष्ठ में कुछ चित्र दिए गए हैं और उनके सामने उनमें आने वाला पानी का माप लिखा है। लगभग 12 Liter, आधे Liter से कम, लगभग 5 Liter, एक हज़ार Liter, आधे Liter. आपको इनके सामने कुछ वस्तुएँ दी गई हैं। अब आपको इन वस्तुओं का इससे सही मिलान करना है। ये वस्तुएँ हैं दूध नापने का पैमाना, पानी की टंकी, बाल्टी, आँखों की दवाई की शीशी और पानी की सुराही। पृष्ठ एक सौ सत्तावन। गड्ढे भरना। ये कोहिमा के पास का एक शहर है। यहाँ सड़क पर कुछ गड्ढे थे। बारिश आने से पहले बच्चे छोटे-छोटे पत्थरों से उन गड्ढों को भर देना चाहते थे। वो सब एक जैसे मगों में कंकड़ और पत्थर भरकर ले आए। गड्ढे अ को भरने में नौ मग पत्थर लगे। गड्ढे ब को भरने में अट्ठारह मग पत्थर लगे और गड्ढे स को भरने में बारह मग पत्थर लगे। यहाँ पर एक चित्र में कुछ बच्चों को दिखाया गया है और साथ ही यह भी दिखाया गया है कि वो बच्चे पत्थरों की सहायता से गड्ढों को भर रहे हैं। चित्र में सही गड्ढों पर अ, ब, स लिखो। सबसे बड़ा गड्ढा कौन सा था? रिक्त स्थान। अगर गड्ढों को भरने में जग का इस्तेमाल किया जाए तो गड्ढा अ पाँच जग से भरेगा। गड्ढे ब को भरने में कितने जग पत्थर लगेंगे? इसी के साथ ग्यारहवां पाठ जगमग जगमग यहीं समाप्त होता है। स्वर प्रवीण शर्मा, तकनीकी समन्वयक बटिलेंग लिंगदोह, ध्वनियांकन मयंक कुमार, निर्माण सहयोग रुचि शर्मा, निर्देशन और निर्माण विमलेश चौधरी तथा प्रस्तुति C I E T N C E R T New Delhi, Bharat.